दोस्तो क्या आपको पता है कि आखिर कैसे एक मोटर काम करता है दोस्तो दरसल जैसे ही मोटर शेल को बेरल में डाला जाता है तो शेल फारेंग पीन से टकराता है जिसे डिटोनेटर एक्टिवेट हो जाता है और gases छोड़ते हुए blast हो जाता है जिसके explosive pressure की वज़े से shell fire हो जाता है और दोस्तो एक mortar की maximum range पूरे 6 km तक होती है साथ में mortar के shell के उपर एक dial होता है जिसमें blast की 4 setting होती है पहली proximity जिसमें shell target से 2 मिटर की दूरी पर ही blast हो जाता है दूसरी near surface burst जिसमें shell target से 30 cm उपर ही blast हो जाता है तीसरी impact जिसमें shell target पर गिरते ही blast हो जाता है और सबसे last में delay जिसमें shell target के उपर गिरने के बाद 0.5 सेकंड के बाद blast हो जाता है